Hello everyone, Preet Biology YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ecology and environment टॉपिक से। सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि जो ब्रॉड लीव्स होती हैं, ठीक है, ब्रॉड लीव्स होती हैं, जो फॉरेस्ट ओक होता है ना, वो जो होता है कहाँ पाया जाता है, ठीक है। सबसे पहला जो है ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल डिसीडस फॉरेस्ट में, ठीक है, या फिर बी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में, ठीक है, या ऑप्शन सी क्या है टेम्परेट टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट, या ऑप्शन सी क्या है नॉर्थ कॉर्नीफेरस फॉरेस्ट, ठीक है, नॉर्थ कॉर्नीफेरस फॉरेस्ट है। तो जब भी ब्रॉड लीव्स की बात आए तो वहाँ पे याद रखिएगा कि टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि area where two ecosystem two ecosystems overlap overlap each other each other is called, ठीक है, ऐसा एरिया जहाँ पे कि दो जो इकोसिस्टम है वो क्या कर रहे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे एरिया को आप क्या बोलेंगे? ऑप्शन ए नीच बोलेंगे या निश बोलते हैं बहुत लोग इसे, या ऑप्शन बी क्या है उसको इको टाइप बोलेंगे, या ऑप्शन सी क्या है उसको एज लाइन बोलेंगे, ठीक है, या ऑप्शन सी क्या है उसको इकोटोन बोलेंगे, या इसमें एक और ऑप्शन ई तक भी दिया हुआ है उसे कॉरिडोर बोलेंगे, ठीक है। तो जो एरिया जहाँ पे कि दो इकोसिस्टम ओवरलैप करते हैं ऐसे एरिया को बोलते हैं इकोटोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेम द टर्म, ठीक है, name the term used to describe used to describe a single single dominant species species that in that the uh, dictates community structure community structure. Option A क्या कह रहा है कि एक ऐसा टर्म जिसको कि हम लोग डिस्क्राइब करते हैं क्या बताएंगे उसमें एक सिंगल डोमिनेंट स्पीसीज है, ठीक है, जो कि कहीं ना कहीं कम्युनिटी के स्ट्रक्चर को बनाए रखती है। तो वो कौन सा टर्म है जो सिंगल डोमिनेंट स्पीसीज को डिस्क्राइब करती है? तो उसको पायनियर स्पीसीज बोलेंगे, ठीक है, या बी ट्रांजिशनल स्पीसीज बोलेंगे, ट्रांजिशनल स्पीसीज बोलेंगे, या ऑप्शन सी जो है वो की स्टोन स्पीसीज बोलेंगे, या ऑप्शन डी क्या है, एक्सोजीनस स्पीसीज बोलेंगे। तो जो कीटोन स्पीसीज होती है वही क्या है, अ सिंगल डोमिनेंट स्पीसीज, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्टोन्स, जो ये नेक्टोन्स होते हैं ना, नेकटोन्स आर, ये नेक्टोन्स क्या होते हैं? ऑप्शन वन, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म, एक नहीं बहुत सारे ऑर्गेनिज्म, वो ऑर्गेनिजम्स वो क्या होते हैं, दैट स्विम इन वाटर, जो वाटर में स्विम करते हैं उसको नेक्टोन्स बोलते हैं, या जो फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं, ठीक है, उनको बोला जाता है। या ऑप्शन सी क्या है, उसको सस्पेंडेड सस्पेंडेड लोअर प्लांट्स होंगे, ठीक है। या ऑप्शन डी क्या है, एल्गा, किसको बोला जाता है? तो जो नेक्टोन्स होते हैं वो क्या होते हैं, organisms that swim in water. Next question क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो biological biological concept of species, ठीक है, species is mainly based on, किस पे ये बेस्ड होती है, एक तरह से इसकी डेफिनेशन ही इसमें है। तो सबसे पहला ऑप्शन है methods of reproduction only, methods of reproduction only, या बी क्या है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, ठीक है, आइसोलेशन। तो जो बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है स्पीसीज का वो किस पर आधारित है, क्या वो आधारित है रिप्रोडक्शन के मेथड पे, या रिप्रोडक्शन के आइसोलेशन पे, या मॉर्फोलॉजिकल जो होते हैं, ठीक है, जो बाहरी तरीके से देखी जा सकती है उनके जो फीचर्स होते हैं ओनली उस पे, या फिर नन ऑफ द अबव। तो जो बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज है, ठीक है, वो मेनली बेस्ड होता है रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो स्ट्रेटिफिकेशन होता है, ठीक है, स्ट्रेटिफिकेशन अकर इन कहाँ पे होता है? ऑप्शन ए है डेजर्ट पे होता है, ऑप्शन बी है ऑप्शन बी क्या है, या ट्रॉपिकल फॉरेस्ट से होता है, ठीक है। फॉरेस्ट में आपको स्ट्रेटिफिकेशन देखने को मिलेगा या डिसीडस फॉरेस्ट में मिलेगा या डी टुंड्रा में मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो स्ट्रेटिफिकेशन होता है, ठीक है, वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। किसमें, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा हैबिटा habitat together together with with functions of species, ये क्वेश्चन बहुत पूछता, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Function of species of species constitute, ठीक है, इट्स। देखिए कुछ टर्म्स दिए हुए हैं जैसे कि ट्रॉ ट्रॉफिक लेवल है, बी ऑप्शन क्या है, बाउंड्री है, और देखिए मतलब कहने का मतलब कि हैबिटेट के साथ साथ जो फंक्शन ऑफ स्पीसीज भी जिसे कहा जाए, ठीक है, वो कौन सी टर्म डिफाइन कर रही है। ट्रॉफिक लेवल है जहाँ पे कि हम हैबिटेट और फंक्शन को बता रहे हैं, बाउंड्री को बता रहे हैं हैबिटेट और फंक्शन को लेके, या फिर उसकी टोपोग्राफी जो है वो बता रही है इन दोनों चीज़ के बारे में, या डी क्या है, निश या niche N I C H E, ठीक है, ये बता रही है। तो ऑप्शन जो है वो डी है, निश या निच जो है वो हैबिटेट को भी बता रही है और स्पीसीज के फंक्शन को भी बता रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन एसिड रेन, जो एसिड रेन होती है उसमें जो SO2 होता है वो कितना परसेंट होता है। SO2 accounts for option A 70% होता है, ऑप्शन बी 100% होता है, ऑप्शन सी 50% होता है या ऑप्शन डी 30% होता है। तो जो SO2 जो होता है वो एसिड रेन में 70% होगा, तभी हम उसको क्या बोलते हैं, वो क्या है, एसिड रेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या बोल रहा है कि जो इकोसिस्टम होता है वो क्या होता है। ऑप्शन ए वो ओपन होता है, बी वो क्लोज होता है, सी वो बोथ है, क्लोज भी होता है एंड ओपन भी होता है, या डी न ही नाइदर ओपन होता है नॉट जो होता है वो क्लोज होता है। तो जो इकोसिस्टम होता है वो क्या होता है, ओपन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बता रहा है कि जो ये भी बहुत लोग जानते होंगे, लेकिन फिर भी ये रिवीजन कर लीजिए एक बार से। जो काजीरंगा है वो किससे एसोसिएटेड है, किस तरह का एनिमल जो है इसमें रहते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क में। तो ऑप्शन ए है वो क्या है, राइनोसेरोस है, ठीक है। ऑप्शन बी क्या है, टाइगर्स हैं। ऑप्शन सी क्या है, बर्ड्स हैं। ऑप्शन डी क्या है, लॉयंस हैं। तो काजीरंगा में राइनोसेरोस होते हैं, ठीक है। ये बहुत पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनका जो सींग होता है ना, इसकी तस्करी की जाती है। Now second क्या है, according to national forest policy, ठीक है, मैं बोल देती हूँ, आप ध्यान से सुनिए। नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के हिसाब से जो फॉरेस्ट होता है वो कितने में डिवाइड होता है कैटेगरीज में। Are deforest forests are divided into option A two categories में, ऑप्शन बी एट कैटेगरीज में, ठीक है, कैटेगरीज, ठीक है, या फिर ऑप्शन सी फाइव में या ऑप्शन डी थ्री में। तो जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के हिसाब से फॉरेस्ट जो होते हैं वो तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है द पेस्टिसाइड, एक ऐसा पेस्टिसाइड्स की बात कर रहा है, the pesticides most persistent, persistent in the soil, ठीक है, जो लंबे टाइम तक रहे वो कौन सा है। ए क्या है, डीडीटी रहता है, डीडीटी, या बी बीएचसी रहता है, या सी डाई एल्ड्रीन रहता है, या डी जो है वो बैगॉन रहता है। तो जो the pesticide most persistent in the soil is dieldrin. Next question क्या है, नेक्स्ट कह रहा है कि जो मॉन्ट्रियल, ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो होता है वो क्या होता है, रिफर्स टू, ऑप्शन ए क्या है, परसिस्टेंट ऑर्गेनिक क्या होते हैं, पॉल्यूटेंट्स होते हैं, इसके बारे में बताता है, या बी ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के बारे में, ऑप्शन बी क्या है, ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज के लिए है, या सी सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस को लेकर है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो कि ओजोन की लेयर को क्या करते हैं, ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है, डैमेज कर रहे हैं। या डी ऑप्शन है बायो सेफ्टी Guideline biosafety genetically modified ये ऑर्गेनिजम्स के बारे में है। तो जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो याद रखिएगा किस लिए, रिफर्स टू सब्सटेंसेस that क्या करे वो, deplete the ozone layer. Next question क्या है, the enzymes, the enzymes responsible, responsible for atmospheric, atmospheric nitrogen fixation is. Option A क्या है, वो क्या है, नाइट्रोजिनेज है। ऑप्शन बी क्या है, हाइड्रोजिनेज की बात कर रहा है, या सी जो है वो ऑक्सीजिनेज की बात कर रहा है, या डी जो है वो कार्बोक्सिलेज की बात कर रहा है। तो वो एंजाइम कौन सा रिस्पॉन्सिबल है नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए, तो वो है नाइट्रोजिनेज एंजाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जो की स्टोन स्पीसीज होती हैं, ठीक है, कैसी स्पीसीज होती हैं, की स्टोन स्पीसीज होती हैं, वो क्या डिजर्व करती हैं, डिजर्व प्रोटेक्शन। ये प्रोटेक्शन डिजर्व करती हैं because, क्यों, एक तरह से इनकी इम्पोर्टेंस की बात की जाती है, because they are capable of surviving in harsh environment. क्या ये जो एनवायरनमेंट जो, अ, जैसी भी है, ठीक है, उसमें जो है ये रह पाते हैं, या ये इंडिकेट करते हैं सॉइल में, सॉइल में ये मिनरल्स की प्रेजेंस को इंडिकेट करते हैं, इसलिए की स्टोन स्पीसीज को बचाना चाहिए। या सी जो है ये क्या है, have become rare due to over exploitation, ये या इसलिए क्योंकि ये ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से रेयर हो गई हैं, या डी ये एक, अ, क्या करती है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं अदर स्पीसीज के लिए, play an important role in protect, in important role in supporting other species, ठीक है, उनको सपोर्ट करती हैं। मेन क्या है, इस तरह की जो स्पीसीज होती हैं वो सपोर्ट करती हैं दूसरी स्पीसीज को, इसलिए हमें की स्टोन स्पीसीज को बचा के रखना चाहिए। तो ऑप्शन जो है कौन सा सही होगा, डी होगा, ठीक है, ये दूसरी स्पीसीज को प्रोटेक्ट करती हैं इसीलिए। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो ह्यूमस होता है H U M U S, ये प्रेजेंट कहाँ होता है, प्रेजेंट इन, ऑप्शन ए क्या है, हॉरिजॉन ए में प्रेजेंट होता है, ऑप्शन बी हॉरिजॉन ओ में होता है, या हॉरिजॉन बी में होता है, या हॉरिजॉन सी में होता है। तो जो ह्यूमस होता है वो हमेशा ऊपर होता है और वो हॉरिजॉन ए में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि pollution is not, is not caused by, कुछ ऑप्शंस दिए होते हैं और दिए हुए हैं और कह रहा है कि इनमें से किससे पॉल्यूशन नहीं होता है। Pollution is not caused by, ए क्या है, थर्मल, ध्यान से सुनिएगा, धर्म, थर्मल पावर प्लांट की वजह से पॉल्यूशन नहीं होता है, क्या ये सही है? या ऑटोमोबाइल की वजह से नहीं होता है, क्या ये सही है? सी क्या है, रेडियो एक्टिव पावर प्लांट होगा, रेडियो एक्टिव पावर प्लांट होगा, या डी क्या है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट होगा। तो जो पॉल्यूशन होता है, जो पॉल्यूशन होता है, ठीक है, डिलीट हो गया, मैं बता देती हूँ यहाँ पे। जो पॉल्यूशन होता है वो देखिए, थर्मल जो पावर प्लांट है उससे पॉल्यूशन तो होगा ही, ऑटोमोबाइल्स में बहुत तरह की गैसेस होती हैं इसलिए होगा। रेडियो एक्टिव में आपको पता ही है, वो तो और भी ज़्यादा डेंजरस होते हैं रेडियो एक्टिव पावर प्लांट, वो तो ऐसे ऐसे जो हैं एलिमेंट इन्वायरमेंट में रिलीज़ हो जाते हैं जो कि डिजीज़ ऐसी कॉज करते हैं जो कि बहुत सारे जनरेशन तक भी वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास होती रहती है। तो जो ऑप्शन डी जो था वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट था। ये जो होता है पॉप, पॉल, पॉल्यूशन तो कॉज नहीं करता है, लेकिन ये जो आसपास का जो भी डाइवर्सिटी है उसको डैमेज कर देता है, वो नहीं रह पाती जो वहाँ पे प्राकृतिक रूप से रहा करती थी, इसीलिए हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट इसका राइट आंसर होगा, जो कि पॉल्यूशन कॉज नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि soil transported by air is called, ठीक है, जो सॉइल एयर से क्या होती है उसका ट्रांसपोर्टेशन होता है, उड़ती हैं एयर के सहारे, उसको क्या बोलते हैं, इओलियंस बोलते हैं, या बी एलुवियल बोलते हैं, या सी एरियल बोलते हैं, या फिर डी उसको रेसिडुअल बोलते हैं। ठीक है, तो जो एयर से जब सॉइल ट्रांसपोर्टेशन इसका हो रहा है तो उसको बोलते हैं ईओलियन बोलते हैं। ठीक है, जो एलू, एलुवियल होता है ये इस, ये फर्टाइल सॉइल होती है। जब पूछे कि सबसे ज़्यादा कौन सा फर्टाइल है तो वहाँ एलुवियल ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि सॉइल कैरिड बाय ग्रेविटी, अगर जब सॉइल ग्रेविटी से जब इधर उधर आती है तब क्या होगा, वो एलुवियल होगी या फिर वो क्या होगी, कॉलुवियल होगी, या सी जो होती है वो इलुवियल होगी, या डी जो होती है वो ग्लेशियल होगी। तो जब ग्रेविटी की बात आए तो वहाँ पे जो सॉइल होगा वो कौन सा होगा, कॉलुवियल सॉइल होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, two different species, two different species can not live for long duration in the same niche और हैबिटेट। दो जो सेम स्पीसीज होती हैं वो क्या होती हैं, एक साथ नहीं रह पाती हैं फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन, लंबे टाइम के लिए, ठीक है, एक ही कहाँ पे, इन द सेम हैबिटेट में, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, वो कौन सा लॉ होगा, ऑप्शन ए एलेंस लॉ होगा, ऑप्शन बी एलेंस लॉ होगा, या ऑप्शन बी, अ, गॉस लॉ होगा, या फिर, अ, सी जो है वो कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल होगा, या डी जो है विज-, विजमैन्स, विजमैन्स थ्योरी होगी। तो इसमें जो होगा वो होगा कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन, अ, प्रिंसिपल की अगर बात करें तो इसमें जो दो डिफरेंट स्पीसीज़ हैं वो एक साथ नहीं रह सकती हैं लंबे टाइम के लिए एक ही हैबिटेट में। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो चिपको मूवमेंट होता है, कौन सा मूवमेंट होता है, चिपको मूवमेंट किस लिए था ये, फॉर सेविंग ट्रीज, ठीक है, ट्रीज को बचाने के लिए था। और ये शुरू हुआ था कहाँ पे, ठीक है, स्टार्टेड वाज स्टार्टेड इन कहाँ हुआ था, ए कर्नाटका में हुआ था, ठीक है, कर्नाटका में हुआ था, या बी जो है वो टेहरी, अ, गढ़वाल में हुआ था, या सी जो है वो पंजाब में हुआ था, या डी जो है वो हरियाणा में हुआ था, ठीक है। तो जो चिपको मूवमेंट था जो कि ट्रीज़ को बचाने के लिए किया गया था वो सबसे पहले शुरू जो हुआ था वो हुआ था टेहरी गढ़वाल में, ठीक है। अब मैं तीन क्वेश्चंस आपको दे रही हूँ जिनके आंसर्स आप बताइए कमेंट सेक्शन में। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से कौन सा, which of the following does not have, does not have stomata, किसके पास इसमें स्टोमेटा नहीं है। ऑप्शन ए हाइड्रो जो होते हैं फाइट्स में नहीं होता है, ठीक है, या बी जो होते हैं वो मीजोफाइट्स हो गए, या सी जो हो गए वो कौन से होते हैं, जेरोफाइट्स में होते हैं, जीरोफाइट्स में होते हैं, या ऑप्शन, अ, डी जो है वो क्या है, सब मर्ज्ड जो होते हैं वो हाइड्रोफाइट्स होते हैं, ठीक है। तो बताइए इसका आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में कि इनमें से किसके पास स्टोमेटा नहीं है, हाइड्रोफाइट्स, मीजोफाइट्स, जीरोफाइट्स या सबमर्ज्ड, अ, हाइड्रोफाइट्स में, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा जो क्वेश्चन है जिसका, अ, जो है आपको आंसर करना है वो कौन सा है, जो एसिड रेन होती है ना, acid rain is due to presence of atmospheric concentration of, ये किसके कॉन्सेंट्रेशन में जब एटमॉस्फेयर में जब वो रहता है उसकी वजह से होता है, ओजोन एंड डस्ट की वजह से एसिड रेन होती है, या option B C O two and C O carbon monoxide और कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से एसिड रेन होता है, या C S O three and C O की वजह से होता है, या ऑप्शन डी जो होता है वो S O two and N O two की वजह से होता है। तो मुझे इसका आंसर ज़रूर बताइएगा कि एसिड रेन इन, इनमें से किसके प्रेजेंस की वजह से होता है, या एसिड रेन देखिए हो, होते तो हैं इसमें से कई के, लेकिन ज़्यादा किसकी वजह से होगा, ठीक है, तो बताइएगा राइट आंसर। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is secondary pollutant. इनमें से कौन सा जो है वो क्या है, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। ऑप्शन ए है पी ए एन है, ठीक है, या बी क्या है एस ओ थ्री है, या सी क्या है एस ओ टू है, या डी क्या है एच टू एस है। इनमें से कौन सा सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। पी ए एन पैन है, एस ओ थ्री है, एस ओ टू है या एच टू एस है। तो ये रहा आज का ecology environment पे क्वेश्चंस। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, आप PreetBiology यूट्यूब चैनल को देखते रहिए। मैं रोज़ Daily MCQs शेयर कर रही हूँ और वही MCQs शेयर कर रही हूँ जो कि पहले भी क्या है एग्जाम्स में आए हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको ऐसे MCQs daily पढ़ने हैं तो आप PreetBiology चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को पूरा देखने का आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू। Bye bye.